सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए रुषकार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत बहुत सबागत करता हूँ टेक्टॉक्स की गुरुफिश एपिसोड में और लेखे आए हम आपके लिए बहुत ही कमाल की टेक्नियूज तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों बात करते हैं पुराने पूल की सवाल दोस्तों यहां भी यह था कि मेरे चारों तरफ आगे पीछे दाइबाए उस दिन उस टाइम पे कितने ऐसे फोन है जो फिलहाल मार्केर में नहीं है आने लड़े में आने वाले थे तो यहां दोस्तों भी आप वोटिंग हुई है बिल्कुल एकदम सिक्वेंस में 63% बुलते हैं हुई है पांच उसके बाद में आता है नंबर 4, 3, 2, 1 तो बहुती भारी भूमत से वोट मिला है पांच को और सही जवाब भी बिल्कुल सही है पांच उस टाइम पे मेरे चार एमरी फोन है उसको चेंज किया है मैं दोस्तों यूज यहां पे आईफोन तो एक करता ही हूँ जो हर साल चेंज करता हूँ लेकिन जो एंड्रोइड फोन है वो हर कुछ हफतों में हर कुछ दिनों में हर कुछ महिनों में चेंज होता रहता है तो क्या आप गैस कर सकते हैं क मैं करेंटली कौनसा एंडरोइड फोन यूज़ कर रहा हूँ आम दोस्तों बताईए भईया उपर दिये गए पोल में अपना जवाब और ऐसे में नीचे कॉमेंट्स में लिख डालिए कि आखिर वो फोन कौनसा हो सकता है और मैं दोस्तों फिलहाल भाग के आए हूँ जल्दी से दिल्ली से वापस दुबई और यहां से जाने वाला हूँ सीधा दोस्तों कहीं और आपके लिए कुछ और काम करने के लिए ऐसे में ट्रावल बुखत ज्यादा होता है ठकान वगर अभी होती है लेकिन आपका प्यार है तो ताक्त अंदर से मिलती रहती है तो दुस्तों बस आगे बढ़ते हैं इसी बात पे और लाइक दबादो और शेर वेर कर दो और सारी बाते मिलाओं लगते थे तो थोला मोटा जो है जो है जोड़ लगाँ लाइक आप दबाही दोगे उससे बात करते है पहले अपडेट की निकल के आता है यहाँ पर गूगल की तरफ से और यहाँ पर उसनों गूगल जो है वो खुद ही यह बोलता है कि जो फूशिया होए से वो यहाँ पर एंडॉइड वगरे को रिप्लेस से नहीं करने वाला है या फिर जो क्रोम होए से उस उसको रिप्लेस नहीं करने वाला वो काफी दूनों से सुन रहे थे कि वह यह से में फूशिया जो है वो Android का future हो सकता है चेंज कर देगा, रिप्लेस कर देगा लेकिन यहां पे Google खुद कहता है कि भाई दो जो है, वो अलग-अलग आइडियाज है अलग-अलग अप्रोच है, Android अपनी चेके पे रहेगा लेकिन जो फूशिया है, वो उसके साथ में को एक्जिस्ट करेगा, खुछ particular devices के लिए दोस्तों बात करते हैं, अगले update की निकल के आता है यहां पे जर्मनी की दरफ से और भाईया यह काफी दोस्तों कमाल टेकलोजी है जहां पे बात हो रही है electric highways की मतलब यहां पे दोस्तों highway पे जैसे भाईया train दोस्तों चलती है, अगर पट्रियों पे electric trains तो यहां पे दोस्तों trucks हैं वो चलेंगे दोस्तों highways पे बिजली की मदद से मतलब काफी किसी train दोस्तों बात करते हैं, अगले update की निकल के आता है यहां पे redmi की तरफ से बात हो रही है भाईया, इनके flagship phone के बारे में और यहां पे दोस्तों नाम है exactly क्या होने वाला है वो हमको खल मालूम चल जाएगा फिलाल दोस्तों बहुत confusion है कि यह X20 है, के K20 के T20, के P20 अब यह समझ नहीं आ रहा कि बाकी सब तो ठीक है, लेकिन यह 20 का मतलब क्या है भाई, इससे पहले फिर वो 19, 17, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11 वो कहां गए, या फिर मतलब यह, इसका मतलब क्या है इसके signal फिर इस क्या है अगर आपकी दिमाह भी कुछ आती है तो नीचे कमेंट करके बता ही दो दोस्तों बात करते है अगले update की निकल के आता है यहां पर Honor की तरफ से और यहां आप दोस्तों Honor वो भी कर रहा है टीज अपने upcoming phones के लिए जहां पर दोस्तों होने वाले है चार-चार कैमराज देखिए भी आप फोडोस को रहता है जहां पर दोस्तों चार गोलों को जो है वो हाईलाइट कर रहा है यहां पर Honor और यह दोस्तों जो कैमराज होंगे यह खाफी strong और capable होंगे अगर आप करते हैं पराज जैसे Huawei के P30 Pro की तो आपको लगबग वैसा ही setup देखने को मिलेगा Honor के इसी नए phone में और यह दोस्तों in fact काफी सारे phone होने वाले दो देखते हैं exactly क्या होता है लंदन में 21 मई को दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट की निकल के आता है यहांपे Mr. Elon Musk की तरफ से और यहांपे दोस्तों यह बात कर रहे हैं भीया सेटलाइट को लाँच करने की जहांपे दोस्तों आइडिया कुछ ऐसा है कि भाई बहुत सारी सेटलाइट जो है पूरे धरती के चारों तरह अपने जाल बना ले और उसके बाद में धरती बे कोने कोने तक इंटरनेट पहुँचा दे काफी बढ़िया तरीके से तो यहांपे दोस्तों जो फर्स्ट बैच है उसके एक फोटो यहांपे उन्हें ट्वीट की है जो बोलते हैं कि बिल्कुल लाँच के लिए तयार है और यहां पर दोस्तों यह लाँच जब हो जाएगा भी आरे ले दो दुनों में उसके बाद में ऐसे और दोस्तों बहुत सारे लाँचिस किये जाएंगे आने वाले कुछ टाइम में और उसके बाद में सब तरफ जो है वो कनेक्टिविटी को पहुंचाने का इरादा है देखते हैं आगे चलके प्लाइन क्या होता है दोस्तों बात करते हैं अगले अपडेट की निकल के आता है यहां पे रियल मी एक्स को लेके और भाईया यहां पे यह एक पोस्टर लीक हुआ है और इसे में पोस्टर सामने आता है वो बताता है कोई फोन कैसा होगा आगे से या पीछे से गाफी उस्तों यहां पे क्लियर फोटो है लेकिन पोस्टर छोड़ो भाईया यहां पे फोन की इंजार बनाए रखिये, आपको मिलेगी पूरी जानकारी कि अखिर क्या किया है रियल्मी ने, रियल्मी एक्स के साथ में उस्तों बात करते हैं, अगले अब डिट की निकल किया आता है यहाँ पर इंटेल की तरफ से, इंटेल भईया और यहाँ जानकारी कि अगले है तो यहाँ पर इंटेल बumen बक्राइब की परें अगर हमें बात करते हम लैप थो फोल्ड़ल डिस्प्डेल के साथ में तो वह भी कम से कम दो साल दूर है ऑब देखते हैं, दो साल बात कर स्ज़़धे लंब टाइम तो है नहीं अगर हम enjoy कर पाते हैं folding laptops को दूस्तों बात करते हैं अगले update की निकल के आता है यहाँ पर Xiaomi की तरफ से और यहाँ पर दूस्तों Xiaomi जो है वो इंडिया में लेके आ गया है Mi Express कियोस्क जहाँ पर दूस्तों बात ओ रही है वेंडिंग मशीन की और यहाँ पर भाया आप जो है वो निकलवा पाएंगे अंदर से बाहर मशीन से सीधा यहाँ पर दूस्तों Xiaomi के phones और कुछ accessories बगर है आप दूस्तों payment जो है वो cash के दुरू कर सकते हैं UPI की दुरू कर सकते हैं अपने credit debit card के दुरू कर सकते हैं तो यहाँ पर दूस्तों जैसे होता है भाया कभी खाने पीने के लिए वेंडिंग मशीन तो यहाँ पर यह आगई है वेंडिंग मशीन Xiaomi के smartphones और बाके series के लिए खाफी एक अच्छा initiative है और यहाँ पर दूस्तों Xiaomi इसको जगए जगए पर किया है अपना तो वो एक बात है दिखते हैं है अगे इसको लेके और के updates निकल के आते हैं आईडिया दिखने में घर काफी अच् Corner के आता है यहाँ पर याँ जियो के तिरफ से और वहिए जिवा ने जियो घृएम को एक टाइम पर बहुत था कि एक साल के लिए वापिस से एक्स्टेंड कर दी गई है जियो प्राइम मेंबर्शिप अगर आप जाते हैं अपने माय जियो अकाउंट पर आप दोस्तों देखेंगे कि यहां पर एक साल और आगे तक की आपको वैलेडिटी मिल चुकी है तो ऐसे में काफी अच्छी बात है यहां खाफी अच्छे बेनिफिट्स हैं प्राइम मेंबर्शिप के खाफी एप्स वोगरे बड़े आराम से लोग यूज़ करते हैं और ऐसे में देखते हैं कि आगे जलके अमबानी साहब इसको कब तक आगे बस एक्स्टेंड करते हैं दोस्तों बात करते हैं अगले अप दोस्तों पपफ सेल्फी कैमरा भी हो सकता है और इसके अलबा 20 वाट की फास्ट चार्जिंग का जिक्र है और यहां पर दोस्तों कुछ और स्पिस्विशन्स लीक होई है इसी फोन की जो कि लगता है कि बहुत जल्दी लॉंच होने वाला है वैसे में दोस्तों ओपो अगर आपका खोड़ दोस्तों जय हिंद वन दे मातरम